Hello everyone, welcome to the channel. जैसा कि आप लोग काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि ARO kya karta hai, उसका सिलेबस क्या है, पेपर पैटर्न क्या है, क्या-क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, और उसकी जो जॉब प्रोफाइल है वो क्या है, क्या काम करना होता है, प्रमोशन कैसे मिलता है, इस सब पर एक वीडियो लेकर के आइए। तो आप ही लोगों की रिक्वेस्ट पर ये वीडियो बनाई जा रही है। तो इसको अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंच सके कि ARO की जो Work Profile है वो क्या है और क्या-क्या आप लोग को पढ़ना है। तो चलिए फिर इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा और इस वीडियो में आपको सभी इंपॉर्टेंट बातें जो जो आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड हैं और जो जो ARO से रिलेटेड है सब आपको बताया जाएगा। चाहे वो ग्रेड पे हो, चाहे वो उसका Work Profile हो, चाहे आपका सिलेबस में क्या-क्या आता है, कौन-कौन से टॉपिक्स आते हैं और क्या-क्या आपको पढ़ना है, ये सब कुछ आपको बताया जाएगा। तो आपको करना ये है कि अगर आप नए हैं तो आपको सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन पर क्लिक करना है, उसको ऑल पर सेट कर देना है और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा आप लोग देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर कि उप समीक्षा अधिकारी, उप समीक्षा अधिकारी यानी ARO, ARO की अगर हम लोग बात करते हैं Work Profile की, तो Work Profile में जैसा आप लोग जानते हैं कि ये एक ऑफिशियल जॉब है, तो यहाँ पर आपको फाइल्स रिलेटेड आपको वर्क ज़्यादा रहेगा। अब सब कुछ कंप्यूटराइज हो गया है तो ये जॉब भी आपकी पूरी तरह कंप्यूटराइज है। इसमें नोटिंग, ड्राफ्टिंग, डायरी मेकिंग और फाइल रिलेटेड वर्क रहता है। तो कुल मिलाकर के ये एक ऑफिशियल जॉब है और ऑफिस की जॉब है तो फाइल तो रहेंगी। तो ये सब आपको Work Profile में आपको देखना है। अब आते हैं जॉब टाइप की। तो ये जॉब कैसी है? ये एक नॉन गैजेटेड जॉब है, याद रखिएगा। ARO जो है वो गैजेटेड नहीं है। आरओ यानी समीक्षा अधिकारी की जो, जो आप, आपकी जॉब है वो आपकी गैजेटेड है, जबकि ARO एक नॉन गैजेटेड है। अब आते हैं इसके बाद ग्रेड पे पे। तो बात करें अगर ARO की, तो ARO का जो ग्रेड पे है वो आपका बयालीस सौ ग्रेड पे है। तो बयालीस सौ ग्रेड पे के हिसाब से अगर आप सैलरी कैलकुलेट करिएगा सेवन पे में तो लगभग सैंतालीस अड़तालीस हज़ार रुपये बनती है। तो ये काफ़ी हैंडसम सैलरी है। तो आप लोग में से जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो बहुत अच्छी तरह तैयारी करें, क्योंकि अगर सैंतालीस अड़तालीस हज़ार की आपको जॉब चाहिए तो आपको मेहनत तो करनी होगी। फिर आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं प्रमोशन पे। तो प्रमोशन किस में होता है और कब होता है? प्रमोशन की बात करते हैं तो सबसे पहले अगर आप ARO की यानी असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की पोस्ट पे अगर आप रिक्रूट होते हैं तो उसके बाद आपको जो पहला प्रमोशन मिलता है वो आपको मिलता है रिव्यू ऑफिसर यानी आरओ पे। तो ARO का याद रखिएगा जो आपका ग्रेड पे था वो आपका था बयालीस सौ। जब आपका पहला प्रमोशन होगा और आप आरओ बनेंगे यानी रिव्यू ऑफिसर बनेंगे तो आपका जो ग्रेड पे हो जाएगा वो आपका हो जाएगा अड़तालीस सौ। ठीक है, अड़तालीस सौ ग्रेड पे पे आपको आरओ की जो पोस्ट है वो मिलेगी। और ये जो आपका प्रमोशन होगा ये पाँच से लेकर सात साल के ड्यूरेशन में आप एलिजिबल हो जाते हैं और आपका प्रमोशन हो जाता है।
कंडीशन ये है कि आरओ बनने के लिए आपके पास में ओ लेवल का सर्टिफिकेट ज़रूरी होता है। अगर आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट रहेगा तभी आप आरओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं प्रमोशन के लिए। अब इसके बाद जो आपका नेक्स्ट प्रमोशन होता है वो आपका होता है सेक्शन ऑफिसर में। सेक्शन ऑफिसर की जॉब ये एक क्लास टू जॉब है। इसकी जो आपकी ग्रेड पे है सेक्शन ऑफिसर का वो आपका चौवन सौ होता है। और सेक्शन ऑफिसर की जॉब जो आपका है, जो आपका पद है, वो भी आपको आरओ बनने के पाँच से लेकर सात साल के बीच में आप प्रमोशन के लिए एलिजिबल हो जाते हैं और पाँच से लेकर सात साल के बीच में आपका प्रमोशन हो सकता है। अब इसके बाद सेक्शन ऑफिसर के बाद भी अगर आपका प्रमोशन होता है तो आपका अंडर सेक्रेटरी के पद पे होता है, ये आपकी क्लास वन जॉब है और इसका जो आपका ग्रेड पे है वो लगभग छाछठ सौ रुपये ग्रेड पे। चलिए अब बात कर लेते हैं कि जो UPRVUNL में जो ARO का एग्ज़ाम होगा उसका पेपर पैटर्न क्या रहेगा। तो जैसा कि आप लोग को इससे पहले भी आपको बताया था कि ये जो आपका एग्ज़ाम होगा ये दो पार्ट में होगा, पेपर वन और पेपर टू। जो आपका पेपर वन होगा वो आपका ऑब्जेक्टिव होगा, उसमें सौ क्वेश्चन आएंगे, वो आपके ह्यूमन रिसोर्स यानी एचआर के सिलेबस से होगा। फिर पेपर टू की बात करते हैं तो पेपर टू में आपके पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे जो कि जनरल इंग्लिश और जनरल नॉलेज से पूछे जाएंगे। और इसके बाद आपका एक सब्जेक्टिव पेपर होगा जिसमें आपको एसे लिखने होगा, वो आपका पार्ट थ्री होगा। ठीक है, पार्ट थ्री में आपको तीन टॉपिक्स पे एसे लिखने होंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में, और जो कि कम से कम ढाई सौ वर्ड्स का होना चाहिए। तो ये तो हो गया कि आपका पेपर पैटर्न कि कौन-कौन से पार्ट्स में आपका एग्ज़ाम होगा। पार्ट वन आपका पूरा ऑब्जेक्टिव है, सौ एम सी क्यूज़ रहेंगे। पार्ट टू आपका पचास ऑब्जेक्टिव है, इंग्लिश और जीके। पार्ट थ्री आपका सब्जेक्टिव रहेगा और ये सब्जेक्टिव में आपको तीन टॉपिक पे ऐसे लिखने होंगे, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही भाषाओं में, और ये जो एसे होगा वो कम से कम ढाई सौ वर्ड्स का होना चाहिए। काफ़ी लोग परेशान थे और ये पूछ रहे थे कि जो सौ मार्क्स का जो आपका एचआर का आ रहा है उसमें पढ़ना क्या-क्या है। तो देख लीजिए, एचआर जो है ये आपका एमबीए अगर आप करते हैं तो उसमें एक सब्जेक्ट होता है, एक ट्रेड होती है। तो जो लोग एमबीए किए हुए हैं उनको पता होगा कि एचआर में क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ना है। और बहुत सारे ग्रेजुएट्स जब फॉर्म भरेंगे तो उनको पता नहीं है कि एचआर में क्या पढ़ना है। तो ये देखिए आपके सामने टॉपिक्स लिखे हुए हैं, ये सब टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस पर आप अब जो नोट्स बना सकते हैं नेट से भी देख करके, और बाकी एमसीक्यूज़ आप नेट से देख करके आप इसमें से तैयार कर सकते हैं। और जो सौ मार्क्स का जो आपका एचआर का पेपर होने वाला है उसकी आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं। अभी आपने देखा कि एचआर में आपको कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, तो आप उन टॉपिक्स की मार्केट से जा कर के बुक्स भी ले सकते हैं जब लॉकडाउन हट जाए, नहीं तो आप नेट की मदद भी ले सकते हैं। इंटरनेट पे आप सभी टॉपिक्स के बारे में सर्च कर सकते हैं, उनके बारे में जान सकते हैं और कॉपी में अपना एक नोट्स बना सकते हैं। काफ़ी समय है अभी एग्ज़ाम होने में, क्योंकि अभी जो सिचुएशन है उस हिसाब से अभी काफ़ी समय लगेगा एग्ज़ाम होने में, तो आप लोग के पास काफ़ी टाइम रहेगा तैयारी का। तो आप लोग एचआर का जो पहला पोर्शन है यानी सौ मार्क्स वाला, उसकी अच्छी तैयारी में लग जाइए और उसके लिए आपको नोट्स बनाने होंगे, वो आप इंटरनेट की हेल्प लेके आराम से बना सकते हैं।
अब जो आपका सेकंड पार्ट है जिसमें आपका जीएस रहता है, तो जीएस में क्या-क्या आपको पढ़ना है ये आपके स्क्रीन के सामने लिखा हुआ है। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको जो टॉपिक्स हैं इन सबको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, तो आपका जो जीएस का पोर्शन है यानी पार्ट टू है वो आपको अच्छे से कवर हो जाएगा। पार्ट थ्री में आपका ऐसे है, वो आप जितना आपको सब्जेक्टिव प्रैक्टिस रहेगी, जितना आप लिखते रहेंगे उतना ही आपका माइंड चलेगा, उतना ही आप अच्छा ऐसे लिख पाएंगे। तो वो तो आपके ऊपर है, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करिएगा ऐसे लिखने की वो आप पार्ट थ्री में उतना ही अच्छा लिखिएगा। तो ये था आपका ये एआरओ पर जो आप लोग की डिमांड थी कि वीडियो बनाइए और इसकी डिटेल बताइए, तो यही सब आपको बताया गया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक तो करिए करिए, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए और उनको भी बताइए कि एआरओ की क्या-क्या तैयारी करनी है, क्या-क्या पढ़ना है और उसका ग्रेड पे क्या है, प्रमोशन कैसे होता है, बाकी डिटेल्स क्या है। तो तब तक के लिए देखते रहिए electrical vision.